Hi winners, I hope you all are well. This side rajeev anand. Welcome to Crypto Marg YouTube channel, crypto का रास्ता। विनर्स, आज की इस वीडियो में xen crypto और xen crypto के पूरे इकोसिस्टम के बारे में डेडिकेटेड बात करते हैं। देखिए, सबसे पहले शुरुआत करते हैं xen के प्राइस से। xen का प्राइस आज की डेट में आईएनआर में डॉट के बाद फोर जीरो में अवेलेबल है 32 की सीरीज में। रिसेंटली हम लोगों ने crypto मार्केट के अंदर एक बार फिर से डंप फॉल देखा है। हालांकि अगर मैं न्यूज और सेंटीमेंट की बात करूं तो crypto मार्केट में bitcoin स्पॉट ईटीएफ की न्यूज काफी हद तक कंफर्म होती जा रही है, बट उसका इंपैक्ट मार्केट में बहुत सारे ऑल्ट कॉइन में डंप जा रहा है। ओवरऑल अगर मैं आज की डेट में कॉइन मार्केट कैप पर या कॉइन गेको पर पूरी की पूरी crypto मार्केट देखूं तो रिसेंटली अगर मैं bitcoin की बात करूं तो bitcoin का लास्ट 24 आवर में 0.50% बढ़ना, तो कहीं ना कहीं पर यूएसडीटी की टर्म में bitcoin जो है वो $45,000 का स्लैब क्रॉस करने के बिल्कुल नजदीक पहुंच चुका है। हालांकि 45 का स्लैब bitcoin ऑलरेडी ब्रेक कर चुका है जब से bitcoin स्पॉट ईटीएफ की न्यूज कंफर्म होती दिखाई देती है, लेकिन अचानक से जब नेगेटिव होती है, रिजेक्ट की न्यूज के रूमर्स आते हैं तो bitcoin डाउन आता है। बट आप देखिए, अभी तक अगर आप लोगों ने crypto मार्केट को समझा होगा या किसी भी ट्रेडिंग मार्केट को समझा होगा कि जब भी बुलिश न्यूज आती है, मैं चार्ट की बात नहीं कर रहा, सिर्फ जब बुलिश सेंटीमेंट और बुलिश न्यूज आती है, सेंटीमेंट भी नहीं, सिर्फ bullish news, better better news होंगी, अच्छी से अच्छी न्यूज होंगी, मार्केट का उस पर नेगेटिव इंपैक्ट आता है। सेम आज आप देखिए कि मार्केट के अंदर पॉजिटिव सेंटीमेंट है, पॉजिटिव न्यूज है, लेकिन bitcoin के अंदर डंपफॉल है। लेकिन रिसेंटली वन आवर में ऐसा क्या हुआ कि bitcoin के अंदर डे बाय डे, अब देखिए एकदम से 1.87%, 44,904, मतलब ये 40, ये देखो 914 हो चुका है, ये बहुत जल्दी 45 होने वाला है। रीजन क्या है कि ओवरऑल crypto मार्केट में न्यूज चार्ट्स के अलावा ट्विटर पर बहुत सारे लेटेस्ट ट्रेंड चलते रहते हैं, इसलिए मैं आपको हमेशा बोलता हूं कि ट्विटर पर मेरे साथ जरूर कनेक्ट रहिए। और अब तो मैंने अपना इंस्टाग्राम भी डेडिकेटेड crypto का बना लिया है, उसका लिंक और ट्विटर का लिंक दोनों का आपको मेरी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल भी जाएगा। तो इस टाइम पर crypto मार्केट में अचानक ऐसा क्या हुआ है, bitcoin को लेकर पॉजिटिव सेंटीमेंट, स्पॉट ईटीएफ को लेकर पॉजिटिव सेंटीमेंट, और जैसे ही जो टॉप मोस्ट प्रोफाइल है या अगर हम कम्युनिटीज की बात करें, वहां से जैसे ही पॉजिटिव न्यूज आती है मार्केट में उसका ट्रेडिंग में इंपैक्ट आता है, और वही इंपैक्ट आप मार्केट में इस टाइम पर देख भी रहे हो लास्ट वन आवर में। ये वीडियो मैं अप्रोक्स 6 बजे के आसपास बैठ के बना रहा हूं। ओके, अब इसका इंपैक्ट अभी तक देखिए xen crypto में देखने को क्यों नहीं मिला, क्योंकि xen crypto अभी तक एक बहुत बड़ी हर्डल में है। और वो हर्डल क्या है, ये हर्डल भी नहीं है अगर मैं टेक्निकल टर्म में बोलूं, लेकिन हर्डल, अ, ट्रेडिंग की टर्म में माना जाता है कि जब तक टोकन की जो सर्कुलेटिंग सप्लाई होती है वो ऑफिशियली वेरीफाई ना हो तो उसके प्रोजेक्ट के प्राइस में हमेशा हर्डल रहता है। And it's not only about Zen, अगर आज की डेट में अगर आप लोगों ने मेरे साथ Avive की mining भी की हो तो देखिए मैं आपको Avive भी दिखाता हूं। Avive ऑलरेडी अब ट्रेडिंग में लॉन्च हो चुका है, 2346 के रैंक पे है, और यहां पर भी देखिए येलो मार्क है मार्केट कैप में भी और सर्कुलेटिंग सप्लाई में भी।
जब तक येलो मार्क रहता है तब तक लिखा आता है सेल्फ रिपोर्टेड सर्कुलेटिंग सप्लाई। जब ये प्रॉपर, अ, मतलब इसकी सप्लाई वेरीफाई हो जाती है तो ओवरऑल जो है वो हमें इसका प्रॉपर ब्लू मार्क दिखता है और उसमें हमें प्रोजेक्ट की वर्थ भी दिखती है। अब आविव लेयर 2 का टॉप मोस्ट प्रोजेक्ट है, डे बाय डे उसको लिस्टिंग भी मिल रही है, लेकिन अभी कोई बहुत बड़ी लिस्टिंग नहीं मिल रही है एक्सेप्ट OKX। OKX बहुत बड़ी एक्सचेंज है। अगर आप crypto मार्केट में देखो तो गेम प्लेयर सबसे बड़ा OKX ही माना जाता है बाइनेंस के, के मतलब कंपैरेटिवली अगर टेक टर्म में देखो तो OKX बहुत जल्दी अर्ली स्टेज में वेब 3.0 में आया। OKX exchange में OKX wallet का ऑप्शन में देखने को मिला, डेक्स वॉलेट, लेकिन बाइनेंस में रिसेंटली हमें 2023 में ही देखने को मिला है। तो टेक टर्म में देखें तो OKX कहीं ना कहीं पर लीडिंग crypto एक्सचेंज में, अ, लिस्टिंग या मतलब कहीं ना कहीं पर आप लिक्विडिटी या रैंकिंग के टर्म में जरूर देखते हैं, लेकिन OKX एक बहुत बड़ा गेम प्लेयर माना जाता है मार्केट के अंदर। तो OKX आज देखिए आज की डेट में 6 रैंक पर है। तो अब यहां से आप कंपैरिजन करिए कि आविव ऑलरेडी एक टॉप मोस्ट एक्सचेंज पर है। अब इसी का कंपैरिजन xen crypto का करें तो xen crypto HTX जिसे आप हुबई ग्लोबल नाम से जानते हैं, गेट डॉट आई ओ, कुकॉइन, कुकॉइन जो है OKX से ऊपर है, यानी कि टॉप की 5 मैं crypto एक्सचेंज की बात करूं तो एक ऐसी एक्सचेंज है कुकॉइन जिसमें xen crypto लिस्ट है, यानी कि लिक्विडिटी जो है वो xen crypto के पास बेटर वे में है, क्योंकि कुकॉइन जैसी एक्सचेंज ऐसे ही बिना लिक्विडिटी के किसी भी टोकन को लिस्ट नहीं करेगी। तो हर्डल भी आपको समझ आ गई xen crypto की येलो मार्क की, और पोटेंशियल भी समझ आ गया आने वाले फ्यूचर में। अब यहां से अगर ये ब्लू वेरीफाइड मिलता है तो प्रोजेक्ट के अंदर एक बहुत बड़ा एनहांसमेंट मिलता है, और इधर से कुकॉइन के साथ साथ Bybit, OKX इन एक्सचेंज में लिस्टिंग का भी बहुत बेटर जो है वो रीजन बन जाता है। लेकिन हमें अल्टीमेटली जो प्राइस चाहिए और xen crypto के जो रिलेटेड अपडेट्स हैं अब हम उसके बारे में बात करते हैं। ओके, तो jack levin, इनका ऑफिशियल ट्विटर हैंडल, बहुत सारी टेक टर्म्स हैं जो समझ नहीं आती, तो कोशिश करूंगा कि आपको xen crypto से रिलेटेड जो टेक्निकल अपडेट्स हैं वो प्रॉपर समझा सकूं। सबसे पहले 4 जनवरी, आज से 4 दिन पहले का एक अपडेट देखिए। It's never wrong time to become a Xenian, take 1 minute to register for XN airdrop. XN का एयर ड्रॉप दिया जा रहा है xen कम्युनिटी को, और उसके लिए प्रॉपर फॉर्म jack levin ने अपने ऑफिशियल ट्विटर हैंडल पर जनवरी 4 को आ, मतलब अपलोड किया था, you can say tweet किया था, और उसको पिन करके रखा हुआ है। ये प्रॉपर फॉर्म है, इस फॉर्म को आपको फिल करना है। इसमें आप अपना इथेरियम का एड्रेस इंसर्ट करके प्रॉपर फॉर्म को फिल करेंगे। बट ध्यान रखिए, यहां से आपसे पूछा गया है कि ओवरऑल आप अपनी एंगेजमेंट बताओ xen या एक्स वन इकोसिस्टम से। एंगेजमेंट मतलब क्या आपने xen को मिंट किया था, क्या xen को बर्न किया था, क्या आप लोगों ने क्लेम किए थे xen, ये सब कुछ जो आपने अभी तक xen इकोसिस्टम में अभी कोई भी अपनी एंगेजमेंट या कोई भी अपना रोल परफॉर्म किया है। यहां पर देखिए ट्रेडिंग का भी ऑप्शन है, xen, XENFT, VM पे। अब आप देखिए xen crypto के इकोसिस्टम में कितने number of project add on हो चुके हैं। यहां से आपको समझने को मिलेगा कि प्रोजेक्ट की वर्थ क्या है। स्टार्ट विद xen, देखते ही देखते एक डेढ़ साल के अंदर अक्टूबर 2022 से प्रोजेक्ट स्टार्ट हुआ है, 2023 कंप्लीट हो गया, अक्टूबर भी कंप्लीट हो चुका है, और दिसंबर भी अब हम 2024 में आ चुके हैं, जनवरी 2024 में आ चुके हैं, यानी कि पूरा साल दिसंबर का और लास्ट के तीन महीने 2022 के, यानी कि एक साल तीन महीने पंद्रह महीने हो चुके हैं जेन को मार्केट में आए हुए। और पंद्रह महीने में जेन इकोसिस्टम ने कितने नंबर ऑफ प्रोजेक्ट अपने इकोसिस्टम में ऐड कर लिए हैं। और ये सभी वो प्रोजेक्ट हैं जो कहीं ना कहीं पर जेन को बर्न करने में हेल्प करते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी जेन के अंदर हमें वो इंपैक्ट देखने को नहीं मिला। अब इसका सबसे बड़ा रीजन बनने जा रहा है, वो बनने जा रहा है दोस्तों X one blockchain. X one blockchain का नेटिव टोकन वो होगा xen, इसलिए xen का एयर ड्रॉप लेने के लिए आपको इस फॉर्म को फिल करना है और आप अपना कोई भी इथेरियम का एड्रेस डालेंगे वॉलेट का, जिसमें आपको xen के एयर ड्रॉप मिल जाए। अब हम बात करते हैं कि जेन को इतना बड़ा क्यों बताया जा रहा है, टेक्टा में जेन को इतना स्ट्रॉन्ग क्यों बताया जा रहा है। jack levin का ये ऑफिशियल ट्विटर है, जो ट्वीट है, अगर आपको ये समझ आ गया, जो 8 जनवरी 2024 को आज ही अपलोड किया गया है, इस पर्टिकुलर ऑफिशियल ट्वीट को समझना है और ओवरऑल इसी को समझाने के लिए मैं आपके लिए डेडिकेटेड वीडियो xen crypto की शेयर कर रहा हूं। देखिए, सबसे पहले jack levin ने शुरुआत करी proof of stake POS chain से। अब प्रूफ ऑफ स्टेक या जब भी हम चेन की बात करते हैं तो start with the crypto currency. सबसे पहला प्रोजेक्ट माइनेबल bitcoin POW। इथेरियम की बात करो, इथेरियम भी स्टार्टिंग में माइन होता था पीओडब्ल्यू, लेकिन इथेरियम 2021 के बाद पीओएस बना, प्रूफ ऑफ स्टेक बना, और इथेरियम ने अपना पूरा का पूरा जो इकोसिस्टम है उसको बदल दिया। जहां mining होती थी, mining 2021 सितंबर के आसपास क्लोज हो गई और उसके बाद स्टेकिंग स्टार्ट हो गई, पीओएस। इसको हम ऐसे भी समझ सकते हैं लेयर वन, लेयर टू। लेयर वन हम पीओडब्ल्यू बोलते हैं, पीओएस को हम लोग लेयर टू भी बोल सकते हैं। अब लेयर टू की बात आती है, पीओएस चेन की बात आती है, तो आपको आर्बिट्रम, ऑप्टिमिज्म, पॉलीगॉन मैटिक, इन सब का ध्यान आ जाएगा। ओके, तो jack levin ने शुरुआत की पीओएस चेन के कहीं ना कहीं पर inflation of their native, native currency से। नेटिव करेंसी मतलब Blockchain का जो टोकन होता है उसको हम Blockchain का नेटिव टोकन बोलते हैं। जैसे bitcoin Blockchain का BTC है और इथेरियम जो Blockchain है उसका इथेरियम है या ईटीएच हम बोलते हैं, या पॉलीगॉन का मैटिक है या कार्डानो का कार्डानो एडे है, एडा है। तो इस तरीके से आप समझिए कि Blockchain का नेटिव टोकन। अब यहां देखिए, सबसे पहले jack levin ने कहीं ना कहीं पर इथेरियम को very high inflation due to very high transaction fees. आप भी जानते हैं इथेरियम Blockchain पहली Blockchain थी crypto वर्ल्ड में, लेकिन उसकी जो ट्रांजैक्शन फीस थी वो बहुत ज्यादा हैवी, हैवी है, हाई है। अप्रॉक्स थ्री हंड्रेड डॉलर तक की ट्रांजैक्शन फीस लग जाती है, जो एक कॉम्प्लेक्सिटी क्रिएट करता है डिसेंट्रलाइज फाइनेंस में। ओके, अब यहां पर Ethereum supply would have been crushed leading to undesirable economic consequences. यहां पर इन्होंने अपने ट्वीट खत्म किया और कहीं ना कहीं पर यह बताया कि Ethereum definitely it's a layer one, but due to very high demand of transaction fees बहुत ज्यादा है। अब इथेरियम का कंपैरिजन एक्स वन से करते हैं और इसी वीडियो में मैं आपको सोलाना का कंपैरिजन भी करके दिखाता हूं। ओके, तो एक्स वन की बात करते हैं। अब एक्स वन क्या होने वाला है? एक्स वन Blockchain होने वाली है xen की, xen इकोसिस्टम की, यानी कि xen का पोटेंशियल आने वाले टाइम में बहुत बड़ा होने जा रहा है। बट आप ध्यान रखिएगा, जो एक्स वन Blockchain है उसका नेटिव प्रोजेक्ट xn है, xen नहीं है। यहां कंफ्यूज नहीं होना, xn का एयर ड्रॉप दिया जा रहा है, xen का नहीं। xen तो मिंट है, माइन करना है।
बट इससे एक प्लस पॉइंट आप समझिए कि जेन अपने आप में एक बहुत बड़ा रेवोल्यूशनरी इकोसिस्टम बेस्ड प्रोजेक्ट बनने जा रहा है। यह स्टेप कहीं ना कहीं पर शिबा इनु ने लिया। फाइनली मीम cryptocurrency कल्चर का टोकन विटालिक बुटरिन ने अर्ली बर्न किया, शिबा इनु बहुत बड़ा इंपैक्ट देखने को मिला और उसकी वजह से crypto मार्केट में बहुत सारे लोगों ने ट्रेडिंग स्टार्ट की, अपना करियर स्टार्ट किया। शिबा इनु ने दो साल के एक अनडिजायरेबल से वेट के बाद अनएक्सपेक्टेबल, मतलब हम लोग 2021 में वेट कर रहे थे, फिर 2022 आया, 2023 आया, फिर हमें शिबेरियम नेटवर्क सुनने को मिला और उसका नेटिव टोकन बना बोन। आप इस तरीके से समझिए, शिबा इनु इकोसिस्टम सबसे बड़ा प्रोजेक्ट है शिबा इनु, उसका Blockchain है शिबेरियम नेटवर्क और नेटिव टोकन है बोन। अब इससे आपको ये समझ हो जाएगा xen crypto सबसे बड़ा है, xen crypto एक इकोसिस्टम है। आज xen crypto अपने इकोसिस्टम में Blockchain ऐड, ऐड ऑन करने जा रहा है x1, और एक्स, xen, x1 blockchain का जो नेटिव टोकन है वो xn होने वाला है। इसलिए x N one, x N के एयर ड्रॉप दिए जा रहे हैं, जिसके लिए 4 जनवरी को jack levin ने ट्वीट किया है। अब ओवरऑल x1 होने का जा रहा है, 1 बिलियन की सप्लाई में x1 को कहीं ना कहीं पर लॉन्च करने की बात की जा रही है, यानी कि आप बहुत बेटर ड्रॉ एयर ड्रॉप ले पाओगे 1 billion of supply of token का, जो का, जो कि एक Blockchain बेस्ड प्रोजेक्ट होगा xn। और ये जो है कहीं ना कहीं पर कॉम्बिनेशन है POW और POS का। एंड अगर मैं इसको टेक टर्म में बताऊं तो एक रेवोल्यूशनरी लेयर 1 Blockchain आ रही है xen crypto के इकोसिस्टम में। जब रेवोल्यूशन की बात आती है तो इथेरियम के बाद जो लेयर 1 के अंदर एक बेस्ट रेवोल्यूशन लेकर आया वो आज की डेट में सोलाना है। मतलब अभी हम सोलाना इकोसिस्टम को स्ट्रॉन्ग इसलिए समझते हैं because Solana is the fastest layer 1, इसलिए सोलाना का बहुत बड़ा अपडेट है। लेकिन आप देखिए आने वाले 3 से 4 महीने के अंदर we have x1 blockchain जो कहीं ना कहीं पर सोलाना और इथेरियम के कंपैरेटिवली मार्केट में आने वाली है, और कहीं ना कहीं पर POW और POS का Blockchain के टर्म में बेस्ट कॉम्बिनेशन लेकर आने वाली है x1 Blockchain. इसकी पॉजिटिव हाइप, x1 की सप्लाई, xen की सप्लाई, ऑफिशियली वेरीफाइड होना, ब्लू मार्क लगना, ये बहुत सारे एक ऐसे पॉइंट हैं जो पॉइंट कहीं ना कहीं पर x1 Blockchain को भी स्ट्रांग बनाएंगे, नंबर ऑफ प्रोजेक्ट्स ज्यादा से ज्यादा डिप्लॉय होंगे और xen के प्राइस मूवमेंट में भी देखने को हमें बहुत बड़ा मौका मिलेगा। लेकिन ध्यान रखिएगा, एकदम से x1 Blockchain आने से कुछ नहीं होगा। हो सकता है उस टाइम न्यूज और हाइप से हो जाए क्योंकि xen आज बहुत बड़ी कम्युनिटी बना हुआ है। बट ओवरऑल जिस चीज का ध्यान रखना है वो ध्यान रखना है my friends Zen turbo dot I O, क्योंकि bitcoin धीरे धीरे बढ़ा, इथेरियम धीरे धीरे बढ़ा, it takes years to grow. Bitcoin कहां 2008 जनवरी 2009 में व्हाइट पेपर और bitcoin की शुरुआत। bitcoin को एग्जैक्टली लोगों ने तो 2018-19 के बाद देखा ना, जब अचानक से दिखने लगा यार एक ऐसी डिजिटल असेट्स है जिसका प्राइस लाखों में जा रहा है। तो उस तरीके से समझिए, Zen takes years to grow, but जो ईयर्स टू ग्रो मैं बोल रहा हूं ये मैसिव लेवल ऑफ अमाउंट के लिए बोल रहा हूं।
मतलब एक हंड्रेड डॉलर की इन्वेस्टमेंट ऐसा नहीं मैं कहूंगा कि वन मिलियन डॉलर हो जाएगी, क्या पता फ्यूचर में हो जाए, but it take six to seven years जैसे bitcoin को लगा, बिकॉज कहीं ना कहीं पर फर्स्ट प्रिंसिपल ऑफ crypto का स्ट्रॉन्ग बैकबोन लेकर जेन है। बट यहां पर हमें एक चीज और देखनी चाहिए कि मेरे हिसाब से xen crypto कम्युनिटी ने भी कभी ऐसा एज्यूम नहीं किया होगा कि हमने जो 323.5 ट्रिलियन की सप्लाई माइन, अ, मिंट करने के लिए रखी है, वो सप्लाई एक सवा साल के अंदर ही, 15 महीने के अंदर ही 58% से ज्यादा पहुंच जाएगी। ये इतना बड़ा इकोसिस्टम बन जाएगा, इतने नंबर ऑफ वॉलेट से मिंट होना स्टार्ट हो जाएगा और लोग मल्टीपल वॉलेट से मिंट करेंगे। तो ये मुझे कहना कि पर एक बहुत पॉजिटिव साइन दिख रहा है xen के लिए, बुल रन के लिए, क्योंकि अगर आपने मेरी फ्लोकिनो की वीडियो जो प्रीवियस अभी मैंने आज शाम को 6 बजे अपलोड की है वो सुनी होगी तो वहां आपको देख समझने का मौका मिला होगा कि इस बार का जो बुल रन है वो बहुत डिफरेंट है। अभी तक हम लोग 12 से 16 से 2020 की bitcoin हॉल्विंग से प्रेडिक्ट करें 2024 को, तो बुल रन 24 के एंड से शुरुआत होकर 25 में है। बट इस बार it's not only about bitcoin halving, it's about bitcoin spot ETF. कहीं ना कहीं पर हॉल्विंग से मिलता जुलता हॉल्विंग के कंपटीशन में या हॉल्विंग से बड़ा इवेंट भी आप समझ सकते हो कि कहीं ना कहीं पर डिजिटल असेट्स को एक प्रॉपर रेगुलेशन मिली। स्पॉट ईटीएफ का मतलब कहीं ना कहीं पर यह कंफर्म है कि वर्ल्ड इसको एक्सेप्ट कर रहा है। तो आप इस बार बुल साइकिल कैसे स्टार्ट होगी, हॉल्विंग से होगी, स्पॉट ईटीएफ की न्यूज से होगी। हालांकि बुल रन 2023 के लास्ट 4-5 महीने में काफी अच्छा इंपैक्ट देखा भी गया है बुल रन का। तो वहां आप देखिए कि अगर 15 महीने में xen 58% लगातार मिंट हो चुका है और इसी मिंटिंग में से, हालांकि जो mining प्रोसेस है 58% हो चुकी है और इसी प्रोसेस में से xen लगातार बर्न भी हो रहा है। आज की डेट में अगर मैं करंट अपडेट देखूं तो आज भी 13.17 रेशो से xen बर्न हो रहा है और ये, अ, टोटल बर्निंग क्वालिटी है, क्वांटिटी है xen की जेनेसिस, मतलब जेनेसिस ब्लॉक जीरो ब्लॉक्स, पहले ब्लॉक से जब mining या मिंटिंग स्टार्ट होती है तो वहां से देखिए xen अप्रॉक्स कितना मैक्सिमम बर्न भी हो रहा है। तो ओवरऑल द फर्स्ट पॉइंट कि पहले xen की ना एक पूरी सप्लाई माइन होगी, मिंट होगी और यू कैन से माइन होगी, क्योंकि mining प्रोसेस लिखा हुआ तो मैं mining के हिसाब से ही समझ, समझाता हूं आपको। ये पूरी mining होगी और फिर उस mining में से कितना बर्न हुआ, क्योंकि अगर वही शाम 6 बजे वाली वीडियो मैंने आपको टोटल सप्लाई, सर्कुलेटिंग सप्लाई और जो xen की मतलब किसी भी प्रोजेक्ट की मैक्सिमम सप्लाई होती है उसका एक बहुत बड़ा डिफरेंस जो है, बहुत समझने लायक चीज जो है मार्केट की, वो मैंने अपने ऑफिशियल ट्विटर हैंडल पर शेयर कर रखी है। बाइनेंस का एक ट्वीट था, उसको मैंने रीट्वीट किया। तो ओवरऑल आप देखिए कि जो टोटल सप्लाई है उस टोटल सप्लाई में वो चीजें इंक्लूड नहीं होती जो बर्न और डिस्ट्रॉय हो जाती हैं।
क्लियर? मैक्सिमम सप्लाई मान लीजिए 323 ट्रिलियन की है और जब तक ये पूरी की पूरी माइन होती है उसमें से मान लीजिए 100 ट्रिलियंस ऑफ जेन बर्न हो चुके हैं, तो जो टोटल सप्लाई है वो 223 ट्रिलियन होगी। यानी कि कहीं ना कहीं पर आज की डेट में शिबा इनू की हाफ ऑफ द सप्लाई रहने वाली है कंप्लीट mining प्रोसेस के बाद। मेरे हिसाब से वही एक टाइम होगा जब जेन की जो ऑफिशियल सप्लाई होगी, सर्कुलेटिंग सप्लाई सॉरी, या टोटल सप्लाई, उसको एक ब्लू टिक मिलेगा कॉइन मार्केट कैप या कॉइन गेको पर। कॉइन गेको पर मेरे हिसाब से जेन का आज तक कोई रैंक भी आई थिंक नहीं है, क्योंकि कॉइन गेको बहुत ऑथेंटिक साइट मानी जाती है और कॉइन गेको पर वही अपडेट्स प्रॉपर आते हैं जो प्रॉपर एक प्रोजेक्ट लॉन्च हो जाता है। देखिए अब xen crypto का अगर मैं देखूं कॉइन गेको पर तो देखिए यहाँ पर xen crypto पे आप आते हैं तो यहाँ हालांकि यहाँ पर रैंक है 921, यानी कि कॉइन गेको इसको फिर भी अपडेट लेकर चल रहा है, बट कॉइन मार्केट कैप पर ये प्रॉपर अपडेट नहीं है। तो कॉइन गेको के ऊपर इसका रैंक आना यानी कि सस्टेनेबल प्रोजेक्ट या movement based project already coin gecko इसको समझ भी चुका है। बट ओवरऑल जो जेन टर्बो पे देखने को मिलता है वो यही समझ आता है कि पहले पूरी माइन हो, उस माइन में से बर्निंग का जो डेटा, बर्निंग की जो क्वांटिटी है वो निकले और ब्लू टिक मिले, तो हमें प्रोजेक्ट के अंदर एक बहुत बड़ी मूवमेंट दिखाई देती है। यानी कि अगर आप आने वाले 3-4 महीने में समझें तो एक बहुत रेवोल्यूशनरी लेयर 1 Blockchain आने वाली है, combination of P F W P O S, वो होगा x1 Blockchain जिसका नेटिव टोकन xn, जिसकी सप्लाई 1 बिलियन होगी। और इसके साथ जो इस पर्टिकुलर इकोसिस्टम की या इस Blockchain की शुरुआत है वो है दोस्तों xen crypto, जिसकी एक हर्डल जरूर है, बट ये हर्डल नहीं है। अगर आप इसको टेक टर्म में समझे तो इट्स नॉट हर्डल, क्योंकि कहीं ना कहीं पर ये एक ऑथेंटिसिटी है। इसी को हम लोग फर्स्ट प्रिंसिपल ऑफ crypto समझते हैं, जो एक ऐसी crypto जो आप लोगों ने बाय नहीं की, आपको किसी हाइप से बाय नहीं करवाई गई, आपने उसको समझा, मिंट किया, जितना वॉलेट कनेक्ट हुए उतना मिंट हुआ, उतनी उसकी सप्लाई बढ़ी। बट यस, मिंटिंग की there is a limit of minting, तो 323 ट्रिलियन की सप्लाई की एक लिमिट जो है वो डिसाइड कर रखी है, उससे ज्यादा मिंट नहीं होगा। लेकिन उस mining के साथ साथ जो बर्निंग हो रही है वो एक पॉजिटिव इंपैक्ट डालेगी। इसके साथ साथ जनवरी 7 यानी कि कल jack levin ने कोट ट्वीट किया है, X1 will support inscription. जैसे आप लोगों ने bitcoin ऑर्डिनल्स देखे हैं, SRC20, ARC20, अब इंस्क्रिप्शन काफी सारी Blockchain पर स्टार्ट होने जा रहे हैं और x1 Blockchain स्टार्टिंग से ही इंस्क्रिप्शन को सपोर्ट करने की बात भी की जा रही है। यानी कि x1 Blockchain पर भी आने वाले टाइम पे हमें बहुत सारे प्रोजेक्ट डिप्लॉय होते दिखाई देंगे। तो कहीं ना कहीं पर xen crypto इकोसिस्टम के लिए, xen के प्राइस के लिए स्पेशली ये एक बहुत बड़ा मूवमेंट बन सकता है कि x1 Blockchain भी जो है वो इंस्क्रिप्शन को सपोर्ट करेगी। तो तीन सबसे जो मेजर पॉइंट है वो आपको समझने हैं। पहला, पूरी एक बार Mining कंप्लीट होने दो, उसमें से बर्निंग जो क्वांटिटी है उसको निकलने दो, सप्लाई का ब्लूटिक मिलने दो। हालांकि कॉइन गेको पर रैंक है तो बहुत अच्छा है, कॉइन मार्केट कैप की वेट भी ना हो, बट ओवरऑल जो अब तक समझ आया वो। दूसरा पॉइंट, x1 Blockchain की वेट बहुत जरूरी है दोस्तों। xnairdrop के लिए फॉर्म जरूर फिल कर दो और कहीं ना कहीं पर x1 Blockchain का वेट जरूर करो, क्योंकि POW और POS का बेस्ट कॉम्बिनेशन लेयर मेरे हिसाब से xen x1 Blockchain आएगी। और तीसरा जो सबसे बड़ा इंपैक्ट है वो है x1 Blockchain पे इंस्क्रिप्शन का स्टार्ट होना, यानी कि आने वाले फ्यूचर में अगर मैं सच में पिछले वाली हॉल्विंग से बुल रन को इंपैक्ट करूं जो 2024 के एंड से हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं और 2025 में एक्सपेक्ट कर रहे हैं, तब तक xen में x1 Blockchain एक बहुत बड़ा रेवोल्यूशनरी स्टेप ले चुका होगा, इंस्क्रिप्शन बहुत टॉप लेवल तक x1 का पहुंच चुका होगा, जिसका सबसे बड़ा पॉजिटिव इंपैक्ट xen crypto के प्राइस पर ही मेरे हिसाब से आना जरूर दिखेगा। This is what I can want to say, but please keep it in mind, trade और इन्वेस्टिंग crypto मार्केट में बहुत ज्यादा रिस्की मानी जाती है, because you know very well you are in the highly highly volatile market. So please do your own research before buying, before starting, before investing in any kind of crypto project. Thank you so much for watching this video and please do subscribe Crypto Marg YouTube channel for more updates. Thank you so much.